हलो चंपियंस, वेलकम बैक टू अनेधर वीडियो, तो आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कुछ जो है आपका L.I.C. A.D.O. का जो है कंटिंजनसी लिष्ट का जो है एक अपडेट आया है, वो अपडेट जो है आपने मतलब बहुत सार लोगों ने जो है वो देख लिए होंगे, पर मेरे साथ जो है वो टेलिग्राम ग्रूप में एक जो है सब्सक्राइबर ने शेर किया था, तो मैंने सोचा क्यों आप सब लोगों के साथ शेर कर दूँ, ताकि जो लोग अभी contingency list का जो है वो वेट कर रहे थे, तो उनको जो है कुछ information जो है वो मिल सके, या फिर जो मतलब इसमें जो है 8 journal offices को जो है, वो contingency list के बारे में बताया गया है, तो जो बाकी के जो और offices हैं, तो मतलब वो भी उमीद कर सकते हैं कि उनकी भी contingency list की जो process होगी, वो जल्द ही शु और telegram channel पर जाके जहां पर मेरे साथ की candidate ने जो है वो share किया है, आप telegram channel जो है banker and mentor के नाम से search करके आप उसको भी जो है वहाँ पर join कर सकते हैं, तो चलिए आज की वीडियो को शुरू करते हैं, तो friends इस हफते में आपका जो है LIC का जो आपका central office मुंबई की तरफ से, आपक जो है New Delhi हो गया, कानपूर आपका हो गया, बोपाल आपका हो गया, पटना आपका हो गया, उसके बाद कुलकता, चेन्नाई, हैदराबाद, मुंबई, इन आठ जो है आपके journal offices को जो है वो mail आई है, मतलब उनको जो है notice जो है वो मतलब एक तरह से उनको जारी किया है कि आप जो है अब जो आपकी contingency list में जो लोग है, उनको आप उनकी जो है आपको appointment करनी है, मतलब जैसी भी vacancies है, मतलब seat जो vacant है उनको जो है अभी contingency list को जो है अब निकालना है, तो उन्होंने उसमें जो date है वो दी हुई है कि जो आपकी contingency जो list होगी, आपके जो journal office में लगेगी वो 19 January 2024 को जो है वो डिस्प्ले कर दी जाएगी और उसके बाद जो है जो लोगों का भी जो है contingency list में जो है नाम आएगा तो उनको जो है email 5 February 2024 तक जो है उनके पास email आ जाएगी उसके बाद जो आपकी medical की process है वो आपकी 20 February 2024 तक complete हो जाएगी उसके बाद जो आपकी appointment है appointment जो है आपकी 8 March 2024 को हो जाएगी उसके बाद जो आपकी training शुरू होगी वो आपकी 18 March 2024 से लेकर 18 5 2024 तक चलेगी मतलब दो महीने की जो है आपकी aadio की training चलेगी और उसके बाद आपको जो है 18 5 2019 2024 को मतलब paidio के रूप में आपको जो है वो appointment कर दिया जाएगा तो और भी कुछ जो है उसमें detail थी वो आप जो जैसे मैंने बोला कि टेलिग्राम चैनल पर जाके आप जो हैं वो check कर सकते हैं तो बस मुझे आपको यही information देनी थी कि जो लोग अभी जो है contingency list का जो wait कर रहे थे मतलब जो मैंने आपको 8 offices बताएं इनकी जो है contingency list को जो clear करने का मतलब process होगी वो जलती ही मतलब चालू होगी तो बस आज की वीडियो में इतना ही तो मतलब मुझे आशा है कि आपको यह वीडियो अच्छी लगे होगी तो वीडियो को like जरूर कर देना और चैनल को जरूर subscribe कर देना और और लोगों के साथ